To all of you, welcome to my YouTube channel. प्रिय विद्यार्थियों, उम्मीद है आप स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। इस आशा के साथ आज हम B S C second year Deendayal Upadhyay Gorakhpur विश्वविद्यालय में आए हुए पेपर के थर्मल फिजिक्स पार्ट को डिस्कस करेंगे। और थर्मल फिजिक्स पार्ट से जैसा आपको मालूम है कि first one to twenty five question जो थे, एक से लेकर के पच्चीस तक के जो प्रश्न थे वो थर्मल फिजिक्स के थे। और मुझे ये कहने में बड़ा ही हर्ष हो रहा है कि जो भी स्टूडेंट मेरी क्लास में रहा होगा वो पच्चीसों के पच्चीसों क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से अटेम्प्ट किया है। और अगर मेरे एमसीक्यू वीडियोस को आप देखे होंगे तो लगभग दस क्वेश्चन पच्चीस में से तो बिना डिजिट को चेंज किए, बिना किसी फैक्ट को चेंज किए आपको मिल गए हैं। और साथ ही साथ दस क्वेश्चन ऐसे थे जिनको लेकर के मैंने कहा कि इस पर बेस्ड ऐसे ऐसे प्रश्न बन सकते हैं और उस तरह से प्रश्न आए हैं। एक से दो क्वेश्चन ऐसे थे जो इंटरमीडिएट लेवल में जा कर के पूछे गए हैं और जिनको मैंने आपसे कहा था कि भाई आपको बेसिक्स के बारे में कंप्लीट जानकारी रखनी चाहिए जब भी आप एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हैं, तो अगर आप बेसिक की जानकारी रखे होंगे तो वो भी क्वेश्चन बड़े इत्मीनान से हुए होंगे। तो अब मेरी मेहनत और आपकी मेहनत रंग लाई, ये जान करके मुझे बहुत ही अच्छा महसूस हुआ कल। और इस आशा के साथ कि आप ऐसे ही आगे भी अच्छा करते रहेंगे। मैं आज इस एमसीक्यू जो आपके क्वेश्चन पेपर में आए थे उनके करेक्ट आंसर को डिस्कस आपसे कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी सुबह रात कल से ही लगातार मैसेज और फ़ोन कर रहे हैं। और मैं ये पूरा का पूरा जो आंसर सीट है मैं तीन पार्ट में आपको दूंगा। पहला पार्ट में थर्मल फिजिक्स के एक से पच्चीस तक के क्वेश्चन को डिस्कस करता हूँ। Question number one, for van der Waals gases the correct relation is. तो अब वंडरवाल गैस के लिए आपको करेक्ट रिलेशन मालूम होना चाहिए। अगर आपको थोड़ा भी याद हो वंडरवाल के लिए, देखिए आइडियल गैस के लिए C P minus C V is equal to होता है आर, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। वंडरवाल के लिए C P minus C V is equal to R bracket one plus two A upon R T V, ये मैंने आपको अपने एम सी क्यू सेट्स में भी बताया था। यहाँ से साफ तौर पर दिख रहा है कि जो ए है वो वंडरवाल कॉन्स्टेंट्स है जो कि बहुत छोटा होता है, पॉजिटिव होता है। आर की वैल्यू आपको मालूम है, टी एब्सोल्यूट टेम्परेचर है वो भी आपको मालूम है, निगेटिव नहीं होगा। We volume होता है, वॉल्यूम भी कभी निगेटिव नहीं होता, इसलिए two A upon R T V सदैव ही पॉजिटिव होगा। वन में अगर कोई पॉजिटिव जुड़ेगा तो वन से अधिक होगा, तो इसका मतलब साफ है कि C P minus C V का मान आर से बड़ा होगा। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका जहाँ तक मैं देख रहा हूँ कि ये वन है, उसका करेक्ट ऑप्शन है option C.
Question number two, the total random kinetic energy of 1 gram molecules of oxygen at 27 degree centigrade is. तो आपको मालूम होना चाहिए 1 ग्राम मॉलिक्यूल्स मीन्स 1 मोल, इसलिए यहाँ किसी भी तरह से मोल के झंझट में नहीं फंसना है और सीधे सीधे ये सवाल लग जाएगा E is equal to three by two R T पर। ओके, और अगर आप वैल्यू रख करके सॉल्व किए होंगे तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट ऑप्शन है option A. Question number three, the correct relation among critical temperature, Boyle temperature and temperature of inversion. तीनों के आपके रिलेशन होने चाहिए। ये क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो परसों रात में मैंने इक्वेशन ऑफ स्टेट का एमसीक्यू अपलोड किया था, उसमें एग्जैक्ट मिल गया है। और जैसा आपको मालूम होना चाहिए कि आप T B is equal to Boyle temperature होता है A upon R B, T I is equal to होता है two A upon R B और T C is equal to होता है eight A upon twenty seven R B. हमने क्या किया कि ट्वेंटी सेवन से तीनों ही में मल्टीप्लाई कर दिया। जब मल्टीप्लाई कर दिया तो टी बी हो गया जो वो हो गया twenty seven A upon R B, T C हो गया fifty four A upon R B और टी सी हो गया eight A upon R B. तो इस तरह से आपको मालूम चल गया कि T I is greater than T B and T B is greater than T C. तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट ऑप्शन है option A. Okay, next question number four. Question number four क्या कह रहा है? The kinetic energy per unit volume E and pressure P of an ideal gas are related as. ये डायरेक्ट याद, ये फैक्ट है जो कि आपका कितना होता है E is equal to three by two P. तो क्वेश्चन नंबर जो आपका फोर है इसका करेक्ट ऑप्शन है option D. Question number five, the coefficient of thermal conductivity K and coefficient of viscosity eta are related as. तो अब आपको ये ट्रांसपोर्ट फेनामेना से ये क्वेश्चन आया हुआ है और आपको मालूम होना चाहिए कि ईटा इज इक्वल टू होता है one upon three rho C lambda और के इज इक्वल टू होता है one upon three C V rho C lambda. One upon three rho C lambda की जगह वैल्यू रख दीजिए तो K is equal to eta C V, तो सी वी ईटा या ईटा सी वी। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट ऑप्शन है option B. Question number six, When pressure is increased the coefficient of viscosity of a gas. अभी अभी देखिए कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का एक्सप्रेशन हमने लिखा था, उसी एक्सप्रेशन से आपको ये भी क्वेश्चन जांचना है। One upon three rho C lambda. यहाँ देखिए अगर आप प्रेशर को इंक्रीज करेंगे तो रो डेंसिटी क्या होगी, बढ़ेगी, लेकिन उसी अनुपात में जो आपका मीन फ्री पाथ लेमडा है वो घट जाएगा, क्योंकि lambda proportional to one upon P होता है। तो इस तरह से रो और रो और लेमडा एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट करते रहे हैं। अब बचा जो है वो एवरेज वेलोसिटी सी, और एवरेज वेलोसिटी सी जो होता है वो प्रेशर के साथ इंडिपेंडेंट होता है, इसलिए ईटा भी प्रेशर के साथ इंडिपेंडेंट होगा, अर्थात कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, रिमेन्स कांस्टेंट। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट ऑप्शन है option C. Okay, question number seven, the mean free path of a gas is directly proportional to its. तो आपको मालूम होना चाहिए लेमडा प्रोपोर्शनल टू टी होता है, lambda proportional to one upon P होता है, लेमडा प्रोपोर्शनल टू तो डी की बात आप करते हैं वो भी इन्वर्स में जाता है। इस तरह से साफ साफ दिख रहा है कि क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट ऑप्शन है option D. Question number seven correct option है option D, directly proportional to temperature. Question number eight, an ideal gas expands such that P T square is equal to constant, the coefficient of volume expansion of the gas will be. ये सवाल क्वेश्चन नंबर एट जो है ये निट में पूछा जा चुका, निट या आईआईटी शायद दोनों में पूछा जा चुका सवाल है। ये प्योर रूप से इंटरमीडिएट का सवाल है। इसका एम क्या था वो मैं आपको स्पष्ट कर दूं। आपको निकालना था D V upon V is equal to होता है gamma into D T. Gamma की वैल्यू आपको चाहिए थी और आपको रिलेशन दिया गया था P V square is equal to constant. Okay, तो P V square is equal to constant ये आपको दिया गया था, जहाँ से अब आपको एलिमिनेट करना था यहाँ से प्रेशर को, और आपको मालूम है P V is equal to होता है आर टी, तो पी की वैल्यू यहाँ रख दी गई थी R T upon V, R T upon V हो जाएगा, और सॉरी पी टी स्क्वायर दिया गया, okay okay P T square दिया गया, ठीक है ना। तो R T upon V into T square is equal to constant हम लिख सकते हैं यहाँ, और कांस्टेंट लिखने के साथ ही यहाँ से आप देखें तो रिलेशन आर कांस्टेंट है, कांस्टेंट अपॉन कांस्टेंट कर दीजिए, तो हम इसको लिख सकते हैं T square T cube upon V is equal to constant. Okay, ये मैं लिख सकता हूँ। और अब यहाँ से अगर आप देखें तो फिर यहाँ से आप लिख सकते हैं V is equal to constant, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं टी क्यूब, और अगर इस कांस्टेंट को मैं नाम दे दूँ के तो अपान के, क्योंकि कांस्टेंट को कोई नाम दिया जा सकता है, V is equal to T cube upon K हो गया। अब आप क्या करिए, यहाँ से जो आपको मिला वन अपॉन के को, इसको भी कोई नाम दे दीजिए ताकि आपको फ्रैक्शन के झमेले में ना पड़ना पड़े। तो इस तरह से आपको मिल गया v is equal to, अगर मैं नाम इसको दे दूँ या यूँ कहें कि हम सीधे इसको कह सकते हैं के डैश, चलिए नाम दे देते हैं, तो टी क्यूब हो गया। ओके, तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर इक्वेशन वन। अब इक्वेशन टू के लिए चले के इसको इक्वेशन नंबर वन को क्या करें, टेम्परेचर के रिस्पेक्ट में एक बार डिफ्रेंशिएट कर दे, तो यहाँ से आ जाएगा d V upon d T, ठीक है, is equal to three K dash और टी स्क्वायर। ये हो गया इक्वेशन टू। अब आप देख सकते हैं इक्वेशन वन और टू से आपके पास वैल्यू आ जाएगी क्या, इक्वेशन वन और टू से जो वैल्यू आएगी वो आपकी आएगी, मैं एक बार इसको क्लियर करके लिख रहा हूँ, आप इक्वेशन नंबर वन देख सकते हैं और इक्वेशन नंबर टू देख सकते हैं। अब मैं इन्हीं का इस्तेमाल करने जा रहा हूँ और इक्वेशन टू और वन की मदद से जो हमारे सामने वैल्यू आएगी वो आएगी d V upon V is equal to three upon T d T, और इसको आप कंपेयर कर देंगे तो आपको मिलेगा gamma is equal to three by T. तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट ऑप्शन है option C. Next question number nine. Question number nine, a Carnot engine is working between 27 degree centigrade and 327 degree centigrade, its efficiency will be. तो देखिए सोर्स का टेम्परेचर टी वन दिया गया है, थ्री ट्वेंटी सेवन प्लस दो सौ तिहत्तर, इस तरह से आपका हो गया six hundred kelvin. T two आपका दिया गया है three hundred kelvin, twenty seven plus two seventy three, eta is equal to होता है one minus T two upon T one. यहाँ वैल्यू रख देंगे, ईटा की वैल्यू आ गई आपकी सीधे सीधे ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो ईटा इज इक्वल टू कितना, फिफ्टी परसेंट। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट ऑप्शन है option B. Okay, next question number ten, entropy remains constant in. अब आपको ये मालूम चाहिए एंट्रोपी की ये डेफिनेशन ही है, अगर आप ये बिना बिना कुछ सोचे आप इस सवाल का जवाब दे सकते हैं, entropy remains constant in adiabatic process. तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट ऑप्शन है option C. Question number eleven, in porous plug experiment the physical quantity of the gas remains constant is. तो आपको ये भी मालूम होना चाहिए enthalpy remains constant, U plus P V is equal to constant in porous plug experiment. Okay, U plus P V is equal to constant, जिसको आप इंथैल्पी ऑफ द गैस कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर आपका जो इलेवन है उसका करेक्ट ऑप्शन है option D. Question number twelve, in adiabatic demagnetization the substance used is. एकदम ये पहली ही लाइन से याद होना चाहिए आपको। आप कहते हैं in adiabatic demagnetization we can use paramagnetic substance. Okay, question number twelve का करेक्ट ऑप्शन है option D. Question number thirteen, One gram of ice is converted into water at zero degree centigrade. If latent heat of ice is eighty calorie per gram, the change in entropy will be. तो आपको बहुत इत्मीनान से मालूम होना चाहिए कि जब भी कहीं चेंज की चेंज फेज चेंज होता है, तो मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि जब भी कहीं फेज चेंज होता है तो फेज चेंज के लिए लेटेंट हीट जिम्मेदार होती है। तो आप डी क्यू की जगह पर लिखते हैं एम एल, और आपको मालूम है कि D S is equal to होता है डी क्यू अपॉन टी, तो यहाँ आपका हो जाएगा एम एल अपॉन टी। और आप देख सकते हैं यम की वैल्यू वन, एल की वैल्यू एटी, टी की value zero plus two seventy three that is two seventy three, eighty upon two seventy three हो जाएगा। और इस तरह से डिवाइड करने पर आपको वैल्यू आएगी zero point two nine three calorie per kelvin. तो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट ऑप्शन है option B. Question number fourteen, net change in entropy during Carnot cycle is. तो आपको मालूम है कार्नट साइकिल में नेट चेंज इन एंट्रोपी क्या होता है। तो Carnot cycle is a perfectly reversible cycle and in perfectly reversible cycle there will be no change in heat or no loss of heat. और आप जानते हैं कि for perfectly reversible cycle entropy remains constant or change in entropy is zero. तो नेट चेंज पूछा है तो चेंज क्या होगा, जीरो होगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट ऑप्शन है option A. Question number fifteen, the concept of entropy is the outcome of, ये भी आपको मालूम होना चाहिए, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। आप इसको पढ़ते हैं बाकायदे टॉपिक कि physical interpretation of statistical interpretation of second law of thermodynamics या physical interpretation of second law of thermodynamics, जिसमें आप मैकेनिक्स और थर्मोडायनेमिक्स को कोरिलेट करते हैं और वहाँ से एक प्रॉपर्टी पाते हैं जिसको आप कहते हैं एंट्रोपी, जो होता है D S is equal to D Q upon T. तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का करेक्ट ऑप्शन है option B. Question number sixteen, no triple point exist in case of. Carbon dioxide का ट्रिपल पॉइंट होता है, वाटर का होता है, ऑक्सीजन का होता है। हीलियम में आपको मालूम है कि जैसे जैसे हम हीलियम के टेम्परेचर को कम करते जाते हैं, हीलियम जो होता है वो सुपर फ्लूइड में कन्वर्ट हो जाता है और सुपर फ्लूइड में कन्वर्ट हो जाता है, इसीलिए कहा जाता है हीलियम दो फेज में होता है, हीलियम फर्स्ट, हीलियम सेकंड। तो हीलियम सेकंड जो होता है वो सुपर फ्लूइड होता है और इस कारण से आपको मालूम है कि हीलियम के केस में ट्रिपल पॉइंट एग्जिस्ट नहीं करता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट ऑप्शन है option C. Question number seventeen, the coefficient of performance of a refrigerator working between 27 degree centigrade and 127 degree centigrade is. बहुत इत्मीनान से ये भी आप जानते हैं कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस का एक्सप्रेशन, ये सब मेरे क्लास में जो बच्चे रहे होंगे वो बिना एक मिनट के अंदर पूरा क्वेश्चन किए होंगे। T two upon T one minus T two, यहाँ देख सकते हैं टी वन दिया गया है one twenty seven plus two seventy three that is four hundred, T two दिया गया है थ्री हंड्रेड। तो इस तरह से आपको मिल गया कि के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, के की वैल्यू आ जाएगी टी टू का मतलब थ्री हंड्रेड जो आपका टी वन है four hundred minus three hundred that is hundred बचा, कट गया। के की वैल्यू कितनी आ गई? तीन। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का करेक्ट ऑप्शन है option B. Next question number eighteen, if Stefan's constant sigma is five point six seven two into ten to the power eight watt per metre square Kelvin to the power 4, then radiant emittance of a black body at 127 degree centigrade will be. मैंने इस आपको अगर मेरा रेडिएशन चैप्टर का एमसीक्यू देखे होंगे और जो लोग मेरे क्लास में रहे होंगे, मैंने बार बार कहा था कि आपको इन सभी को स्टीफेंस लॉ और वीन्स लॉ पर तैयार रहना है और आपने देखा है कि दोनों पर ही आपको क्वेश्चंस आते हुए दिखाई देंगे। और ये एक्सप्रेशन इस्तेमाल आपको यहाँ करना था, E is equal to sigma T to the power four. और आप देख रहे हैं सिग्मा की वैल्यू दी गई है, टी की वैल्यू दी गई है, रखते ही आपको उत्तर आ जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट ऑप्शन जो आपको मिलेगा वो मिलेगा 1452 watt per metre square, that is option C. Question number 19, the number of modes of vibration per cubic centimeter in the frequency range of 4.00 into 10 to the power 14 to 4.01 into 10 to the power 14 hertz will be. अगर आप मेरे एमसीक्यू को देखे होंगे तो एग्जैक्टली डायरेक्टली यही क्वेश्चन था और मैंने वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन भी किया था कि इस जगह पर आकर के वन मेरा छूट गया था, ten to the power four मैंने लिख करके कैलकुलेशन आपको बताया था, लेकिन मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फिर सही किया और मैंने कहा था कि यहाँ ten to the power fourteen पर ही कैलकुलेशन होना चाहिए। और इस कैलकुलेशन को मैंने जो वहाँ सॉल्व किया था, अगर आपको याद आ रहा हो तो हम लोग फिफ्टी पर सॉल्व किए थे और ये पर क्यूबिक सेंटीमीटर की बात कर रहे हैं। और मैंने इसीलिए वहाँ फार्मूला लिखा था कि number of mode per cubic centimetre कितना होता है, eight pi nu square C to the power minus three d nu. ये मैंने एक्सप्रेशन आपको वहाँ हिंट में भी लिख करके बताया था। और इस तरह से अगर आप इसमें वैल्यू रख करके सॉल्व करेंगे तो आपको जो आंसर आएगा 1.5 point five into ten to the power eleven आएगा। That is question number nineteen का करेक्ट ऑप्शन है option A. Okay, question number twenty, sun's radiation has a maximum energy at 5500 angstrom. If the Wien's constant is 3 centimeter Kelvin, then temperature of sun will be. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन अब क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट ऑप्शन अगर की ओर बढ़े तो मैं आपको मेंशन करूं कि ये जो एक लिखा हुआ है three point zero centimetre kelvin, exactly इस सवाल में ज़ीरो पॉइंट थ्री होना चाहिए, तभी आप इसमें से कोई भी करेक्ट आंसर पाएंगे। क्योंकि आप अगर सॉल्व करके देखेंगे तो आपको ऐसी समस्या नज़र आएगी कि इस कैलकुलेशन पर अगर आप देखेंगे तो जो ऑप्शन बी आप लोग सही कर रहे हैं वो five four five five zero आना चाहिए।
तो मैं एक बार मेंशन कर दूं, और मैंने कहा था कि ये भी फार्मूला देखिए जो है वीन्स डिस्प्लेसमेंट ला पर लगा हुआ है, और जहां हमको मालूम है lambda m into T is equal to होता है बी, तो टी इज इक्वल टू कुछ नहीं, बी अपॉन लेमडा एम हो जाएगा, और यहाँ से एक मिनट में इसका आंसर आपको मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर वैसे ट्वेंटी का करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, लेकिन मैंने मेंशन किया कि थ्री पॉइंट ज़ीरो की जगह ज़ीरो पॉइंट थ्री होना चाहिए, मिसप्रिंट है। चलिए question number twenty one, question number twenty one क्या है? For a group of ten particle velocities are दिया गया है the root mean square velocity. Exactly तो नहीं, लेकिन इसी वी आर एम एस और मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी दोनों पर मैंने अपने एम सी क्यू में आपको वीडियो बनाया था, और एग्जैक्टली आपको यहाँ से V R M S is equal to बस निकाल देना था, इज इक्वल टू देखिए V one square plus V two square plus V three square plus dot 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 V ten square upon ten. और यहाँ से जब आप कैलकुलेशन में वैल्यू रखे होंगे तो आप पाएंगे one plus four plus zero plus nine plus nine plus nine और प्लस आपको मिल गया जो वो thirty six plus twenty five, okay, और अपॉन टेन, और इसको आपको सॉल्व कर देना था। और after solving this we can found the value will be three point five three five metre per second, okay. तो ये आपको आएगा, जिसमें से आप देख रहे हैं करेक्ट ऑप्शन आपको दिख रहा है ऑप्शन डी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का करेक्ट ऑप्शन है option D. Question number twenty two, for normal incidence of radiation on the surface the ratio of pressure and energy density of radiation will be. अगर आप रेडिएशन चैप्टर को मेरे एमसीक्यू को देखे होंगे तो मैंने बार बार कहा था कि नॉर्मल इंसिडेंस में pressure P is equal to energy density U होता है, तो P is equal to कितना होता है यू। और सवाल क्या कह रहा है, कह रहा है कि ratio of pressure and energy density, तो P upon U is equal to कितना हो जाएगा वन। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का करेक्ट ऑप्शन है option D. Okay, question number twenty three, thermal conductivity of bad conductor is measured by. अगर आप मेरे एमसीक्यू को देखे होंगे तो डायरेक्ट ये क्वेश्चन आपको मिला होगा और आपको मालूम है Lee's disc method. Question number twenty three का करेक्ट ऑप्शन है option D. Question number twenty four, one mole of ideal gas freely expands ten times of its initial volume, the change in its entropy will be. अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का अगर हम सही मामले में देखें तो मान लीजिए हम कहते हैं कि V one is equal to V है, तो accordingly V two is equal to कितना हो गया, टेन we हो गया। तो सबसे पहले यहाँ क्या निकाल लेना चाहिए हमको, यहाँ सबसे पहले वर्क निकालना चाहिए डब्ल्यू, और डब्ल्यू इज इक्वल टू होगा कितना, two point three zero three R T log V two upon V one. और जब आप V two upon V one रखेंगे तो टेन we upon ten, ये बेस टेन होगा क्योंकि हम two point three zero three लगा चुके हैं। और we two upon we रखेंगे तो टेन बच गया, लॉग टेन बेस टेन क्या हो जाएगा वन, तो डब्लू की वैल्यू आपको मिल जाएगी two point three zero three R T. अब आपको मालूम होना चाहिए कि D S is equal to कितना होता है, डी क्यू अपॉन टी, और यहाँ आपका हो जाएगा आइसोथर्मल प्रोसेस में आपको मालूम है कि D Q is equal to कितना होता है डी डब्ल्यू, तो सीधे सीधे हो जाएगा डब्ल्यू अपॉन टी। डब्ल्यू की वैल्यू रखेंगे, टी खत्म हो गया, आपके पास वैल्यू आ गई टू पॉइंट थ्री ज़ीरो थ्री और कितना आर। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का करेक्ट ऑप्शन है option D. Question number five twenty five, total energy density U and pressure P of diffuse radiation are related as. ये देखिए पूरा का पूरा दोनों सवाल आ चुका है। अभी अभी मैंने बताया कि नॉर्मल इंसिडेंस पे P is equal to U होता है और अगर किसी एंगल पर इंसिडेंस होता है, रैंडम इंसिडेंस होता है, तो P is equal to U by three होता है। देखिए ये दोनों प्रश्न अगर आप देखेंगे तो मेरे रेडिएशन चैप्टर के एमसीक्यू में आपको मिल जाएंगे। एक ही प्रश्न में मैंने दोनों की बातें अपने डिस्कशन में साफ-साफ एक्सप्लेन की है। तो यहाँ से आपको मालूम होना चाहिए कि the correct option is option C. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी। इस तरह से आपने देखा कि कितने आसान आपको पच्चीस एमसीक्यू थर्मल फिजिक्स से मिले और जितने भी विद्यार्थी मेरे क्लास में बैठते थे और मेरे एमसीक्यू वीडियोस को देखे होंगे उनको इस ट्वेंटी फाइव में बहुत इत्मीनान से फर्स्ट लुक में ही लगभग टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन हो गए। और साथ ही साथ मेरे जो रिपोर्ट आई है, मेरे नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट्स जो हैं वो आउट ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी अबव करेक्ट किए हैं। तो आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं, आपका रिजल्ट बहुत अच्छा हो और पार्ट टू में मैं फिर मिलूँगा। धन्यवाद।